बसकार दोस्तों मैं पूजावर्मा निमरोलोजिस्ट, रोकाड ड्रीडर, एक्सेस हीलर, आप सब के लिए लेकर आई हूँ, कल के लिए उपाए, कल है 7 सितंबर, सोमवर, सोमवर का जो दिन होता है, वो चंद्र को रिलेट करता है, आप चंद्रमा के उपाए सोमवर के दिन क जो जए आपके घर में हो, लक्षमी गनेश का या कोई भी चांदी की चीज, जाए चांदी की गोली हो, वो आप अपनी मा से अगरदान के स्वरूप में लेते हैं, उपहार के स्वरूप में लेते हैं, और ता जिन्दगी अगर आप उसको अपनी अलमारी में, अपने में जहां भी रखना चाहें छुपा कर आप उसको रख सकते हैं तो आप देखेंगे कि आपके जो चंद्र है जो जिन जगह से आपके mood swings रहते हैं, आपके मन में विचार आते रहते हैं, जाते रहते हैं, उनमें आपके परिवर्तन आ जाएगा और ये उपाए बहुत अच्छा है, जिन लोगों का भी चंद्र वीक है, वो सोंबर के दिन में ये उपाए कर सकता है, चंद्र के मैं और आपको उपाए बताती हूँ, दो बाए दो का एक चंदी का सिक्खा लीजिए और आप उसको अपने wallet में रख सकते हैं, अपने पर्स में रख सकते हैं, जिस पर्स में आप रोज बर्रा का cash रखते हैं, जिसमें आप पैसे रोज खर्चने वाले पैसे रखते हैं, उ चेशे गराम की और उन गोलियों को मालक्षमी के सामने रख कर शुक्रवार के दिन में लीजिए और उनको रख लीजिए शुक्रशनी इतवार तीन दिन उनको पड़े रहने दीजिए और अच्छा होगा अगर आप गंगाजल में दो कर वो गोलियां चांदी की अगर के आगे रखते हैं लेकिन सोमवार को सुबह उठा कर उनको केसर का तिलक करकर अपने वालेट में रखते हैं तो ये भी आपके लिए बहुत शुब होगा ये उपाय करने से भी आपके पास जो पैसे का आना जाना है यानि की पैसा आपके पास इनकमेंग होना शुरू हो जाएगा और पैसा आपके पास टिकना शुरू हो जाएगा सोमवार के दिन आप कही भी सफेज चीज का दान दे सकते हैं जैसे चीनी है चावल है या दूध है क्वांटिटी की कोई लिमित नहीं होती बेशक आप एक कटोरी दीजिए एक मुठी द बढ़ा कर दीजिए लेकिन ये दान देने से भी आपकी लाइफ में आपके सफलता के रस्ते जो है जिन लोगों का चंद्रवीक है वो ठीक होता है और आगे आप लाइफ में अग्रसर होते हैं तो मिलते रहेंगे दोस्तों नई वीडियो के साथ बने रहेगा टैरो पुज करेंगे धन्यवादे